नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे युवावस्था में होने वाली एक गंभीर समस्या के बारे में, जो आगे चलकर हमें अक्षम बना देती है, हमें डिसेबल कर देती है, और वो है दर्द की समस्या और हालत। ये है कि 30-35 की उम्र में ही कमर दर्द, पैरों में तेज दर्द, और यहां तक कि वो बीमारी जो कभी सिर्फ बुजुर्गों में पाई जाती थी, यानी घुटनों के दर्द की समस्या भी आजकल जवानी में आने लगी है। और फिर बुढ़ापे में हमें सुनने को मिलता है कि घुटने बदल दिए गए और घुटनों का इलाज हो गया, और यहां तक कि ज्यादातर मामलों में घुटने बदलने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको ऐसा उपाय बताएंगे जो आपके सिर्फ पांच मिनट का समय लेगा। दोस्तों, ये उपाय बिल्कुल प्राकृतिक है, एक घरेलू उपाय जो कमर दर्द को ठीक कर देगा, घुटनों के दर्द को गायब कर देगा। अगर आपके पैरों के जोड़ों या हड्डियों में दर्द रहता है तो भी शरीर में थकान दिखती है, शरीर बीमार और कमजोर दिखता है। और इस दर्द में भी दोस्तों हमें काम तो करना ही पड़ता है, और महिलाओं में यह समस्या और भी ज्यादा होती है, क्योंकि शरीर की संरचना ऐसी होती है कि उनमें कमर दर्द और जोड़ों के दर्द की समस्या बहुत आम है। और इसे पूरी तरह से ठीक करने के लिए दोस्तों यहां हम सरसों के खाल का उपयोग करेंगे। मैं आपको यहां पर दो उपाय बताऊंगा, जिसमें से पहला उपाय दोस्तों सेकाई करेंगे, जिससे हमारे शरीर में आराम पहुंचेगा। दूसरा उपाय आपको अंदरूनी तौर पर ठीक करेगा, यानी इस दर्द को अंदर से खत्म कर, जिससे कि आने वाले समय में आपको घुटनों से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होगी और आप लंबे समय तक स्वस्थ और खुश रहेंगे। और इसके लिए दोस्तों आपको यह सरसों का खाल यहां पर लेना है। दोस्तों, यह सरसों का खाल आपको किसी भी पंसारी की दुकान या ग्रोसरी स्टोर से बहुत आसानी से मिल जाएगा और यह बहुत सस्ते दामों पर उपलब्ध है। आपको यहां पर 100 ग्राम खाल लेना है दोस्तों। इसी छिलके से सरसों का तेल भी निकाला जाता है और यह हमारा 100 ग्राम सरसों का खाल है। और इसके साथ जो दूसरी चीज लेनी है वह है यह तेल। दोस्तों, हम यहां पर दो तरह का तेल ले सकते हैं। आपके पास जो भी हो वह ले लीजिए। आप चाहें तो तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास तिल का तेल है तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब वह ले लीजिए। और इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहां पर खाली बर्तन लेना है। अब दोस्तों, ऐसा एक बड़ा बर्तन लीजिए। इसमें हम यहां पर एक गिलास पानी भरेंगे। आप एक गिलास ताज़ा पानी डाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको 100 ग्राम के बराबर खाल लेना है और उसे तोड़कर छोटे-छोटे टुकड़ों में डाल देना है। यानी कि दोस्तों, अगर आपके खाल के टुकड़े हैं, बड़े हों, तो उन्हें थोड़ा छोटा काट लें और इस तरह छोटे टुकड़े करने के बाद उन्हें 100 ग्राम खलिश पानी में डाल दें और इसे रात भर के लिए छोड़ दीजिए। और सुबह क्या देखेंगे कि जो ये पानी है वो पूरी तरह से खाल चूस लेगी और ये खल दोस्तों आपको इस तरह से सॉफ्ट दिखेगी। इस खल के साथ साथ दोस्तों आपको यहां पर सरसों का तेल का इस्तेमाल कीजिए। आप दोस्तों एक पैन लीजिए। पैन में दोस्तों हम 20 ग्राम सरसों का तेल डालेंगे, यानी कि जितना हमने खल लिया उसका पांचवा हिस्सा सरसों का तेल या तिल का तेल का मिलाइए। उसे डालने के बाद अभी सारी की सारी खल इसमें डालिए और इस खाल को हम यहां पर चम्मच से हिलाएंगे। बिल्कुल धीमी आंच पर दोस्तों गर्म करते हुए इसे चम्मच से हिलाते रहे और इसका पेस्ट बनाते रहे। आपको दोस्तों क्या करना है कि 8 से 10 मिनट तक इसे धीमी आंच पर ही ऐसे सेकते रहे और जो भी अच्छे से गर्म हो जाएगी इसका एक लेप तैयार होगा। और उसे लेप को लगाने के दोस्तों हमारे दो तरीके हैं। पहले दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि कोई भी कपड़ा लीजिए, उसमें दोस्तों इस लेप को हम डालेंगे। उसे डालने के बाद इसकी दोस्तों एक पोटली बना लें और जहां पर भी आपके जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, कंधों में दर्द है या आपके शरीर का कोई भी हिस्सा जहां पर आपको मांसपेशियों में दर्द है, वहां पर इसको लगाइए। आप जितना गर्म सह सकते हैं उसकी दोस्तों इसकी सिकाई करें दोस्तों, और ऐसा करते समय हल्का दबाते रहिए जिससे इसमें से निकलने वाला तेल आपके शरीर के जोड़ों में जाएगा दोस्तों और आपकी हड्डियों और मांसपेशियों में जाकर अपना असर दिखाएगा। और दूसरा तरीका यह है कि आप इसका पेस्ट डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद इसमें रुई डालकर इसको गर्म पट्टी की तरह बंद कर दीजिए और एक हफ्ते में ही आप देखेंगे कि ये पेस्ट आपके जोड़ों, घुटनों, कंधों, मांसपेशियों, पीठ, जहां पर भी आपको दर्द है, सब ठीक कर देगा। और वो दर्द बार बार ना आए उसके लिए दोस्तों हमें एक उपाय का सेवन करना होगा। और उसमें दोस्तों सबसे पहली चीज आपको लेनी है, एक गिलास में गर्म दूध लीजिए। जो दूध हम घर में पीते हैं उसको पहले थोड़ा गर्म कर लीजिए और उसके साथ में आप यहां पर ये बबूल के गोंद लीजिए। बबूल का गोंद दोस्तों प्रकृति का दिया हुआ ऐसा तोहफा है जो शरीर में 30 से ज्यादा बीमारियों को ठीक करता है। चाहे आपका कमर दर्द कैसा भी हो, शरीर की चुस्ती फुर्ती बिल्कुल कम हो गई हो या शरीर में बहुत थकावट महसूस होती हो, तो दोस्तों ये बबूल का गोंद आपके शरीर में ताकत वापस लाएगा और जोड़ों और हड्डियों में होने वाला दर्द पूरी तरह से अंदरूनी तौर पर ठीक हो जाएगा। और इसके साथ में दोस्तों हम यहां पर ये दो चीजें और लेंगे। पहली चीज जो हमने यहां पर ली है वो है बादाम, जो हमारे शरीर में होने वाले दर्द को मल्टीविटामिन की तरह काम करेगा। और दूसरी चीज जो हमने ली है वो है ये नारियल, सूखी हुई नारियल की गिरी, जिसे हम खोपा भी कहते हैं। आपको वो लेना है। उसे दोस्तों हम कुछ इस तरह से बारीक बारीक काटेंगे और इस तरह से आधी कटोरी ये काट लेना है। और काटने के बाद उसमें दोस्तों आपको एक बार के लिए आठ बादाम डालना है। आप ये आठ बादाम डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लें और एक पेस्ट तैयार होगा। और ये उपाय को इस्तेमाल कैसे करना है पहले दोस्तों आप यहाँ पर एक गिलास गर्म दूध में बबूल की गोंद डालिए। हम दोस्तों यहाँ पर एक चम्मच बबूल गोंद मिला लेंगे। आप चाहे तो इस गोंद को ऐसे भी डाल सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इन्हें हल्का सा भून लें और भूनने के बाद भी आप इसका एक चम्मच इसी तरह से इसमें डालिए और इसे यहाँ पर आठ से दस मिनट तक इसे दूध में ही डाला रहने दें। उसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पर इस पेस्ट का इस्तेमाल करना है और एक गिलास दूध के साथ आपको इसका एक चम्मच लेना है। दिन में दोस्तों आपको इसका इस्तेमाल एक बार करना है। आप चाहे तो सुबह खाली पेट ले सकते हैं, ये रात को सोने से आधा एक घंटा पहले तब भी आप इसे ले सकते हैं। और इसी के साथ साथ आपको दोस्तों दो चीज ध्यान में रखनी है जो उम्र भर आपको जोड़ों हड्डियों में दर्द होने से बचाएगी। पहली चीज जो है, आप सुबह की समय की चाय बिल्कुल कम कर दें, यानी कि सुबह खाली पेट चाय मत पीजिए। और दूसरा, रात को जब सोने लगे, सोने से पहले दोस्तों आप हमेशा हल्का भोजन किया कीजिए जो जल्दी पचेगा भी है और आपको वात रोग समस्या नहीं होगी। इस उपाय का सेवन दोस्तों आप पंद्रह दिनों तक लगातार रोज रात को कीजिए। ये दोस्तों आपकी शरीर से अंदरूनी दर्द को खत्म करेगा। आपके जोड़ों में, हड्डियों में, पिंडलियों में, आपकी कमर दर्द की समस्या है, कहीं पर भी दर्द होता है, इससे दोस्तों आपको आराम आएगा और शरीर आपका पहले ही ज्यादा मजबूत और हेल्दी बनेगा। इन दोनों उपाय का इस्तेमाल दोस्तों आप एक साथ कर सकते हैं, जिससे आपको जल्दी आराम मिलेंगे। आज की जानकारी बस यहीं तक थी। आपको ये जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और दोस्तों में भी शेयर करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।